Hello dear students, welcome back to my YouTube channel. So बेटा जी, चलिए जी आज की फिफ्थ वीडियो स्टार्ट करेंगे। इससे पहले बेटा फोर वीडियोस आ चुकी हैं जिसमें हमने फर्स्ट थ्री वीडियोस के अंदर अपने एमसीक्यूज कवर किए। एमसीक्यूज में बेटा वन मार्क्स के क्वेश्चंस हमने कवर किए और जो फोर्थ वीडियो है, फोर्थ वीडियो में हमने बेटा डिस्कस करे वन मार्क्स टू मार्क्स के क्वेश्चंस। टू मार्क्स के क्वेश्चन डिस्कस किए सिर्फ और सिर्फ यूनिट वन एंड यूनिट टू के। सो, आज है बेटा डे फाइव, फिफ्थ डे। आज पांचवें दिन हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, टू मार्क्स के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे यूनिट नंबर थ्री एंड फोर के। क्लियर हो गया जी? सो, सिर्फ और सिर्फ थ्री एंड फोर के हम लोग क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बेटा पढ़ने का तरीका क्या है, आप लोगों ने सिर्फ वीडियो चेक करनी है। वीडियो चेक करने के बाद आप लोगों ने अपना बुक ओपन कीजिए, उसके जो बैक क्वेश्चंस हैं, जो भी आपके पास हेल्पिंग बुक है, जो भी आपके पास मेन बुक है, प्रदीप की बुक, मॉडर्न की बुक, ठीक है, दिनेश की बुक, जो मेन बुक है, ठीक है, मेन बुक से एक बार आप बैक क्वेश्चंस पढ़ लो। उसके बाद जो भी आपके पास हेल्पिंग बुक है, आपके टीचर्स ने आपको जो भी हेल्पिंग बुक लगवा रखी है, चाहे एक्यूरेट, यूनिमैक्स, एमबीडी, जो भी हेल्पिंग बुक आपके पास है, सो वो हेल्पिंग बुक के जितने भी वन टू मार्क्स के क्वेश्चंस हैं वो एक बार रीड आउट कर लो। आफ्टर that last में एक्यूरेट की बुक से बेटा जो लास्ट फोर डेज वाला हमारे जो डेज चल रहे हैं, हमारी एक्सरसाइज चल रही है, उसमें से जो जो क्वेश्चंस आएंगे उसे एज अ टेस्ट की तरह अटेम्प्ट करके देख लो कि आप लोगों को क्वेश्चंस आते हैं कि आप लोगों को क्वेश्चंस नहीं आते। इस तरीके से आप लोग बहुत अच्छे से अपनी तैयारी करके जा सकते हैं। इस तरीके से पढ़ोगे डेफिनेटली बेटा सेवेंटी में से सेवेंटी मार्क्स आपके ईजीली आएंगे, ईजीली, ठीक है, बिना टेंशन लिए, बिना बर्डन लिए हमने पढ़ना है और बहुत अच्छे से पढ़ना है। सो चलिए बेटा थर्ड और फोर्थ यूनिट स्टार्ट करने से पहले एक बार हम लोग सिलेबस देख लें कि सिलेबस के अंदर टू मार्क्स के क्वेश्चंस कौन से आ सकते हैं। सबसे पहले बेटा मैग्नेटिक फील्ड का कॉन्सेप्ट है ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट। ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट जिसे हम लोग स्नो रूल या अंपायर स्विमिंग रूल बोल सकते हैं। सो हो सकता है ये टू मार्क्स का क्वेश्चन आपका आ जाए। सो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बहुत रेयर चांसेस हैं कि पूछ लिया जाए। Then definitions of Biot Savart law and Ampere circuital law, इनकी ओनली डेफिनेशंस, डेफिनेशन और हल्का सा मैथमेटिकल पोर्शन, ये बेटा आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जा सकता है। सो, इसमें से और पूरे सिलेबस में से ऐसी और कोई चीज़ नहीं है जो टू मार्क्स का बने, बाकी आपकी किस्मत। अब लास्ट में है डेफिनेशन ऑफ, डेफिनेशन करनी है बेटा नेक्स्ट पेज पे जाएगा ये definition of ampere. This is most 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 important जो आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है जी। इसके बाद आ जाओ बेटा, बहुत रेयर चांसेस हैं कि पूछ लिया जाए कि गैल्वेनोमीटर को अमीटर में कन्वर्ट करना है तब क्या होगा, वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना है तब क्या होगा, या इसकी करंट सेंसिटिविटी या कन्वर्जन, ये बहुत रेयर चांसेस हैं कि टू मार्क्स में कन्वर्जन, कन्वर्जन्स आ जाए। Otherwise this is most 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 important for three marks. ठीक है जी। अब नेक्स्ट आ जाओ, आपका जो नेक्स्ट आर्टिकल है that is torque on a magnetic dipole, very less important topic, लेकिन हो सकता है ये टू मार्क्स का यहाँ से क्वेश्चन बन जाए। देन है bar magnet in an equivalent solenoid, this is the most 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 important question जो कि आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है जी। इसके बाद आ जाओ अर्थ मैग्नेटिज्म। अर्थ मैग्नेटिज्म के छोटे-छोटे बहुत से पार्ट्स हैं, यहाँ पे सिर्फ magnetic field and magnetic elements लिखे हुए हैं, लेकिन इसमें इंक्लिनेशन, ठीक है, डेक्लारेशन, ऐसे चीजें होंगी, डेक्लिनेशन, ठीक है। सो ये कुछ वर्ड, अ, डेफिनेशंस है, these are the most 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 important definitions. मान के चलो कि 80 टू 90% चांसेस हैं कि ये वाली डेफिनेशंस आपके एग्जाम में पूछी जाएँ। उसके बाद जो बेटा थर्ड यूनिट का सबसे ज़्यादा most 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 important part है, that is paramagnetic, diamagnetic, ferromagnetic substance with examples, examples plus properties. बेटा ये ऐसी टर्म है जिससे ये मान के चलो कि 90 टू 95% चांसेस हैं कि आपकी डायामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक की प्रॉपर्टीज, एग्जाम्पल्स या इसकी डेफिनेशन पूछी जाए, या फिर डेक्लिनेशन, इंक्लिनेशन, ये जो क्वेश्चंस हैं these are the most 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 important question. इसमें से और भी बहुत से क्वेश्चंस हैं, क्यूरी पॉइंट क्या है, क्यूरी लॉ क्या है, देन इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या है, परमानेंट मैग्नेट्स क्या है, छोटी-छोटी डेफिनेशंस हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है। सो ये आपके थ्री मार्क्स, थर्ड यूनिट में से टू मार्क्स के क्वेश्चंस बनेंगे। अब आ जाओ फोर्थ यूनिट पे। फोर्थ यूनिट पे कौन-कौन से टू मार्क्स के क्वेश्चंस बन सकते हैं? वेरी रेयर चांसेस कि फैराडेज लॉ के कभी एक्सपेरिमेंट पूछे जाए या हेनरीज लॉ के हेनरीज एक्सपेरिमेंट पूछा जाए। वेरी रेयर चांसेस, वेरी, चाहे वन है, टू, थ्री, फोर, फाइव, किसी भी मार्क्स के लिए। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की हो सकता है कभी डेफिनेशन पूछी जाए। मैग्नेटिक फ्लक्स डेफिनेटली इसके एमसीक्यूज पूछे जाएँगे। Faraday's first law and second law, this is important, ठीक है। सो ये फर्स्ट टॉपिक आपका जो इम्पोर्टेंट है, Faraday's first and second law.
इसके बाद Lenz law is a most important, conservation of energy is most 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 important topic. Otherwise ये कंबाइन होकर, ये वाला टॉपिक प्लस ये वाला टॉपिक कंबाइन होकर थ्री मार्क्स का बनेगा, लेकिन हो सकता है सिर्फ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पूछ लिया जाए और ये टू मार्क्स का क्वेश्चन बन जाएगा। उसके बाद है eddy current, this is most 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 important question. Eddy current, eddy current बेटा टू मार्क्स में भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके एग्जाम्पल्स, इसके जो एक्सपेरिमेंट्स हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है, टू और थ्री मार्क्स दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है self and mutual induction, this is also most important topic. Self induction और म्यूचुअल इंडक्शन बेटा इसके यूनिट्स भी पूछे जा सकते हैं, छोटी सी डेरिवेशन भी पूछी जा सकती है। सो, देखा जाए इसमें काफ़ी क्वेश्चंस बन रहे हैं। फैराडेज लॉ पे बन जाएगा, उसके बाद आपका लेंज लॉ पे बन जाएगा, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे बन जाएगा, एडी करंट पे भी क्वेश्चन बन जाएगा, self induction then mutual induction, ठीक है, काफ़ी क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं टू मार्क्स के लिए, ठीक है जी। सो यहाँ से बेटा जो फर्स्ट चैप्टर है, फोर्थ यूनिट का फर्स्ट चैप्टर है, यहाँ से टू मार्क्स के क्वेश्चन बनने के चांसेस ज़्यादा हैं। उसके बाद आ जाओ अल्टरनेटिंग करंट, पीक वैल्यू, ये सारे थ्री मार्क्स के क्वेश्चन है। Resistance and impedance, this is also three marks का क्वेश्चन है, फेजेस इसके थ्री मार्क्स के क्वेश्चन है। Then LCR series circuit, LR circuit, these are the most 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 important for three marks. So ये सारे थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस है। इसका मतलब ये पूरा पोर्शन आप लोग थ्री मार्क्स के लिए रखें, यहाँ से थ्री मार्क्स के क्वेश्चन बनने के चांसेस ज़्यादा हैं। ट्रांसफार्मर एंड एसी जनरेटर, ये भी बेटा फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बनेगा, ठीक है जी, फाइव या थ्री मार्क्स का, थ्री मार्क्स का बोल दो, ठीक है, थ्री मार्क्स का क्वेश्चन बनने के चांसेस है। सो, क्योंकि यहाँ से थ्री मार्क्स के क्वेश्चन बनने के चांसेस ज़्यादा हैं, that's why आप लोग जिस जिस क्वेश्चंस में मैंने बोला है कि यहाँ पे फोकस करो, वहाँ पे फोकस करो, वो चीज़ देख लो। जैसे टू मार्क्स का क्वेश्चन है, ये फोर्थ यूनिट के चैप्टर नंबर वन से ज़्यादा बन सकता है, जो वन क्वेश्चन और एक जो न्यूमेरिकल आएगा, ठीक है, इसमें से transformer, AC generator, LCR series circuit, ये थ्री मार्क्स में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर हो गया कि टू मार्क्स में आपको फर्स्ट चैप्टर पे ज़्यादा डिस्कस करना, ज़्यादा फोकस करना है। सिमिलरली जो थर्ड यूनिट है, यहाँ पे चैप्टर नंबर फाइव है मैग्नेटिज्म, थर्ड यूनिट का चैप्टर नंबर फाइव। बेटा फिजिक्स जो सीबीएसई में चैप्टर नंबर्स हैं वो अलग हैं, पंजाब बोर्ड के चैप्टर्स अलग हैं। सो कंफ्यूज नहीं होना, मैं बार-बार एक चीज़ बता रही हूँ, ठीक है। आपका सिलेबस ये पंजाब बोर्ड का सिलेबस है, पंजाब बोर्ड का सिलेबस ये थर्ड यूनिट का सिलेबस है। ये वाला चीज़, ये वाला यहाँ से स्टार्ट होगा आपका टू मार्क्स का ज़्यादा पेपर।
इसे ज़्यादा फोकस करना टू मार्क्स के लिए, ये पूरे पोर्शन को। यहाँ से थ्री मार्क्स का पेपर आपका कम बनेगा। सो ये सारा पोर्शन थ्री मार्क्स, ये इस, ये जो पेज है ना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। इसमें से टू मार्क्स का क्वेश्चन थर्ड और फोर्थ यूनिट में से ज़्यादा बनने के चांसेस हैं। सो टॉपिक्स मैंने आप लोगों को बता दिए कौन से टॉपिक्स आप लोगों ने ज़्यादा फोकस करने हैं टू मार्क्स के लिए। और जो नेक्स्ट चैप्टर है फोर्थ यूनिट का नेक्स्ट पार्ट है, जैसे peak value, LCR, series circuit, AC generator, transformer, ये सारे थ्री मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है। I think आप लोगों को सिलेबस क्लियर हो गया होगा कि टू टू मार्क्स के हमने कौन से टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस करना है। ठीक है जी। सो चलिए स्टार्ट करेंगे अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। सो बेटा चलिए जी, आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे। स्क्रीन पे चाहे बेटा आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चाहे इसकी पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। और हो सकता है बेटा एक दिन लेट डाल दूं टेलीग्राम चैनल पे इसकी पीडीएफ, लेकिन पीडीएफ आप लोगों को डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट बेटा आपको मिल जाएगी। जो वीडियो का नेम है वही आप लोगों ने Physics with Rimple mam का टेलीग्राम चैनल ओपन करके सेम नेम आप लोगों ने वहाँ पे सर्च करना है, आपको सेम नेम की पीडीएफ मिल जाएगी। जो वीडियो का नाम रखा होगा सेम नेम ही आपको पीडीएफ का मिलेगा, ताकि आपको पीडीएफ ढूंढने में कोई दिक्कत ना आए। ठीक है जी। सो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, define snow rule for the magnetic effect of current. Snow rule मैंने अभी अभी आप लोगों को बताया कि स्नो रूल किसे बोलते हैं। I hope आप लोगों को याद होगा। सो चलिए, जिन बच्चों को याद है, जिन बच्चों ने फोकस देकर सुना है कि स्नो रूल क्या है, सॉरी एम्पेयर सर्कुलर रूल क्या है, that is snow rule. अब स्नो रूल है क्या चीज़, इसकी डेफिनेशन एक बार हम लोग करेंगे। ऐसे ही बेटा एक बार बोल के बता देती हूँ। स्नो रूल है क्या? If the current flows from south to north, snow से याद रखना है, when current flows from south to north, S के बाद क्या आ रहा है, N, south to north in a wire kept over a magnetic field. जैसे ही आप इसे मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखोगे, the north pole of the needle, needle का जो नॉर्थ पोल होगा is deflected towards west, so वो वेस्ट की तरफ डिफ्लेक्ट हो जाएगा। इसी चीज को बेटा आप लोगों ने वर्डिंग में लिखना है। दोबारा सुन लो स्नो रूल क्या है। एस मतलब साउथ, एन मतलब नॉर्थ, डब्ल्यू मतलब वेस्ट। जैसे ही आपने एक नीडल को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा, then deflection show होगी। दोबारा सुन लो, if the current flows from south to north in a wire kept over a magnetic needle, then the north pole of the needle is deflected towards the west.
क्लियर हो गया जी। नेक्स्ट है define Ampere circuital law. Ampere circuital law क्या है? सो, ये तो बिल्कुल सिंपल है and this is the most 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 important definition. Ampere circuital law क्या है? Closed integral B vector dot D L vector is equals to mu naught I. बस इसी मैथमेटिकल पोर्शन को वर्डिंग में कन्वर्ट कर दो। Ampere circuital law that line integral, ये रहा बेटा आपका line integral. Line integral of a magnetic field, line integral किसका है? मैग्नेटिक फील्ड मतलब बी का है। एनी क्लोज्ड पाथ, ये रहा आपका क्लोज्ड पाथ, ये जो रिंग बनी है, closed path in a free space is equal to किसके इक्वल है? एब्सोल्यूट परमेबिलिटी, ये रही आपकी absolute permeability times net current, ये रहा आपका net current passing through any closed surface. ठीक है जी। So this is the simple definition, इसी मैथमेटिकल पोर्शन से हमने डेफिनेशन बना दी। नेक्स्ट है डिफाइन बायोट सावर्ट लॉ। अब बायोट सावर्ट लॉ क्या है? According to the law of magnetism, due to a small current of length dl and carrying current I, जिसमें से करंट I पास होगा, एक स्मॉल एरिया एलिमेंट ले लो dl, then dB का आंसर कितना आएगा? Mu naught over four pi, four pi I D L sine theta divided by R square. So this is the final answer. Clear हो गया जी। सो यही सिंपल, इतने ही डेफिनेशन, छोटी सी डायग्राम बनानी है तो बना दो, अच्छा लगता है दो टू मार्क्स में अगर आप छोटी छोटी डायग्राम्स बनाकर आओगे। नेक्स्ट है define one tesla. This is also most most important question. अभी तक जितने क्वेश्चंस करे हैं ना सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब वन टेस्ला क्या है? मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ। पहले सिंपल मैथमेटिकल देख लो, वन टेस्ला किसके इक्वल है? वन, सिंपल पहले समझाऊँगी। एफ किसके इक्वल है? Q V B sine theta. यहाँ से बी निकाल लो बाहर, सो क्या आ जाएगा? F divided by Q V sine theta. Sine theta का तो कोई भी यूनिट नहीं होगा, डिमेंशन फॉर्मूला नहीं होगा, ठीक है। फोर्स को किसमें मेजर करेंगे? न्यूटन में, चार्ज को कूलम में, और जो वेलोसिटी है that is metre per second, ठीक है जी। सो आ गया। अब देखो कूलम पर सेकंड किसके इक्वल है? अम्पेयर के इक्वल। सो हमने लिख दिया newton metre ampere, metre ampere ऊपर ले जाओ बेटा, क्या बन गया? न्यूटन पर अम्पेयर पर मीटर, ठीक है जी। ये टर्म बन गई। इसी को मैथमेटिकल पोर्शन में कन्वर्ट कर दो कि वन टेस्ला है क्या चीज, when one, one tesla if charge of one coulomb, जब one coulomb charge moving with a velocity of one metre per second at right angle to the magnetic field and experience a force of one newton at that point, ठीक है। इसी को बेटा हम लोगों ने कन्वर्ट कर दिया दूसरी लैंग्वेज में।
One newton divided by one coulomb multiply by one metre per second. ठीक है जी, दोबारा डेफिनेशन सुन लो। Magnetic field strength is said to be one tesla if one coulomb of charge moves with a velocity of 1 meter per second square at right angle to the magnetic field and experience a force of 1 newton at that point. उसके बाद आप लोगों ने ये वाला छोटा सा मैथमेटिकल पोर्शन लिख के इसे इस तरीके से सॉल्व करना है। नेक्स्ट आ जाओ, फिफ्थ क्वेश्चन है व्हाट इज स्नो रूल। बेटा स्नो रूल सेम है जो अम्पेयर सर्किट लॉ है, सो सेम ही है। Why can not a neutron can accelerated by a cyclotron. बेटा देखो सिक्स क्वेश्चन और सेवेंथ क्वेश्चन ऑलमोस्ट सेम है। यहाँ पे न्यूट्रॉन पूछा, न्यूट्रॉन के ऊपर कोई भी चार्ज नहीं होगा, ठीक है। Cyclotron is not suitable to accelerate electron. Electron ऐसे चार्ज पार्टिकल है जिनका मास बहुत ज़्यादा निग्लिजिबल, मतलब स्मॉल मास है। अब इसमें क्या लिखेंगे, because of very small mass of electron, electron का मास बहुत ज़्यादा कम है, cyclotron is not suitable to accelerate electron, इसलिए ये सुटेबल नहीं है। The velocity of electron will be increased to very high value when it gains small energy. जैसे ये छोटी सी एनर्जी भी गेन करेगा, इसकी वेलोसिटी बहुत ज़्यादा, इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी। अगर वेलोसिटी हाई हो गई, it takes very small time to describe the semiconductor semi circle inside the D. D के बीच में ये इमीडिएटली एनर्जी एक्वायर करेगा और विंडो से बाहर निकल जाएगा। एज अ रिजल्ट, इसी के चलते electron reaches the gap between the D's much before D's receive their properties. So मतलब, अ, जो इसकी पोलैरिटीज आएंगी ना, पॉजिटिव नेगेटिव की पोलैरिटीज आएंगी, वो कुछ नहीं आएगा, जस्ट इसने हायर एनर्जी एक्वायर करी और इमीडिएटली डी से बाहर निकल गया। सो, बाहर निकल गया मतलब हमारे किसी काम तो आया नहीं। दैट्स वाई हमें इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन्स नहीं चाहिए अपनी साइक्लोट्रॉन के अंदर। इसे सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं। मान लो कि मेरे सामने एक नर्सरी का बच्चा है, कोई तीन चार साल का बच्चा है, मैंने उसको बहुत ज़ोर से धक्का मारा। जैसे ही मैंने उसको धक्का मारा, बेचारा इमीडिएटली गिर गया और उसके चोट लग गई। मेरे काम भी किसी के नहीं आया, मैंने थप्पड़ भी फ्री का ही मार दिया, मतलब एनर्जी भी मेरी लगी और वो बच्चे की भी चोट लग गई और कोई काम भी नहीं हुआ। अब मान लो आप खड़े हो मेरे सामने, प्लस वन प्लस टू का कोई बच्चा खड़ा है, अब मैं आपको ज़ोर से थप्पड़ मारूं, आप कभी भी ज़मीन से, ज़मीन पे नहीं गिर सकते, मतलब ना तो मेरे, मुझ में इतनी एनर्जी है और आप पॉजिटिवली हाई चार्ज पार्टिकल्स हो, आप धीरे धीरे एनर्जी एक्वायर कर सकते हो। मतलब जो चार्ज पार्टिकल अल्फा पार्टिकल्स हैं, आइंस हैं, पॉजिटिव आइंस हैं, ये धीरे धीरे एनर्जी को एक्वायर करेंगे और धीरे धीरे चलेंगे।
और धीरे जैसे चलते जाएँगे वेलोसिटी इसकी ज़्यादा होती जाएगी और लास्ट में जब बाहर निकलेंगे टारगेट पर हाई वेलोसिटी के साथ टकराएँगे और किसी चीज़ को तोड़ देंगे। जो इलेक्ट्रॉन है बट उसी टाइम उसने एनर्जी एक्वायर करी, इमिडिएटली बाहर निकल गया, सेम स्पीड के साथ बाहर निकल गया। सो इसने बाहर जाके टारगेट पे जाके टकरा भी जाएगा तब भी किसी चीज़ को तोड़ नहीं पाएगा। That's why इसे साइक्लोट्रॉन में यूज़ करने का कोई मतलब ही नहीं है। That's why हम लोग न्यूट्रॉन जिस पे कोई चार्ज ही नहीं है उसे भी यूज़ नहीं करेंगे। जो इलेक्ट्रॉन है इसका मास बहुत ज़्यादा कम है, that's why ये easily energy, high energy acquire कर लेगा और साइक्लोट्रॉन की जो डीज है उसमें से बाहर चला जाएगा। नेक्स्ट आ जाओ, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल क्या है। अब फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल है बेटा, अपना दाना, अपना लेफ्ट हैंड बाहर निकाल लो, ठीक है। सो लेफ्ट हैंड जैसे ही बाहर निकालोगे, ये आपकी फिंगर है, एक ये फिंगर है और ये आपका थंब है, ठीक है। ड्राइंग मेरी बस इतनी अच्छी है, समझ लो बस अब, ठीक है जी। इस तरीके से अगर आप स्ट्रेच करोगे, कहते हैं stretch four finger, centre finger and thumb of each left hand mutually perpendicular to each other in such a way that four finger. चलो मैं आप लोगों को, अ, डायग्राम दिखाती हूँ डायरेक्ट। अब देखो इस तरीके से आपने अपना हैंड रखना है। जो आपका बेटा थंब है it shows the direction of force, ठीक है। जो आपकी ये वाली फिंगर है it shows magnetic field और this finger shows direction of current. आपने इसको सिंपल लैंग्वेज में याद करना है, फादर मदर चाइल्ड। एफ मतलब फोर्स, एम मतलब मैग्नेटिक फील्ड, सी मतलब करंट। I hope इसी वीडियो में आप लोगों को याद हो गया होगा कि लेफ्ट हैंड रूल के अंदर थंब आपका क्या है, father, father is direction of force, next finger कौन है, mother, mother is magnetic field, last finger कौन है आपकी, current, current is direction of current, child, ठीक है जी। सो सिंपल सी, अ, ट्रिक अपने दिमाग में बिठा के रख लो, याद कर लो इजीली। Physics तो बहुत इजी है बेटा, आराम से हो जाएगी, बस आप लोगों को कंसंट्रेशन के साथ पढ़ना है। नेक्स्ट है what is shunt. अब शंट क्या है, लो रेजिस्टेंस डिवाइस है। इट्स एसआई यूनिट क्या है, इसके एसआई यूनिट्स हैं ओम, ठीक है। Low resistance which is connected in parallel with galvanometer to convert it into the ammeter, ठीक है जी। एसआई यूनिट कम क्लियर हो गए, ओम्स। नेक्स्ट है डिफाइन मैग्नेटिक इंक्लिनेशन और declaration, declination. So these are most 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 important definitions. बेटा ये बहुत अच्छे से हमने डेफिनेशंस करनी है। वन या टू मार्क्स में अलग से क्वेश्चंस आ सकता है। सबसे पहले इंक्लिनेशन समझो, ये अलग-अलग क्वेश्चन ही आएगा, मैंने एक ही क्वेश्चन में लिख दिया। इंक्लिनेशन का मतलब क्या है, मैग्नेटिक डिप, ठीक है, इसे डिप एंगल भी बोल सकते हैं। मैग्नेटिक डिप At a place is defined as an angle between the direction of top intensity of magnetic field. Top intensity मतलब ऊपर वाली जो मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी है, and horizontal line. Horizontal line मतलब ये वाली जो लाइन है इसके बीच इन अ मैग्नेटिक मेरिडियन, ये वाली मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच में ये जो एंगल डेल्टा एंगल बनेगा, this is magnetic inclination. Next आ जाओ, इसकी बेटा आप लोगों ने मे भी इस तरीके से डायग्राम बनाई होगी, यहाँ एक मैग्नेटिक फील्ड जा रही है, एक ये जा रहा है और यहाँ पे ये सेंटर वाली लाइन जा रही है, यहाँ पे एंगल बनेगा डेल्टा एंगल, इंक्लिनेशन एंगल। अब डेक्लिनेशन एंगल कौन सा एंगल है? It is defined as angle between the geographic meridian and magnetic meridian. Geographic meridian और मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच में जो एंगल बनेगा वो एंगल आपका डेक्लिनेशन होगा। Why do two magnetic lines of force do not cross with each other? ये इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर भी बेटा हमने, अ, थर्ड फोर्थ लेक्चर के अंदर किया था, फोर्थ डे में किया कि अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं, अगर ये क्रॉस कर रही हैं with each other, it means it has a two tangents. अगर दो टेंजेंट्स हैं it means it has a two directions. एक ही पॉइंट पे दो डायरेक्शंस तो हो नहीं सकते, which is not possible. So that is why magnetic field lines never cross with each other, never cross with each other. Next है what are paramagnetic substance, ferromagnetic substance and give its one example. These are the most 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 important question, most important. जो वीक स्टूडेंट्स है बेटा ये क्वेश्चंस तो अच्छे से याद करके जाओ, अच्छे से मान के चलो 80-90% चांस है इनके पेपर में आने के। पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस क्या है, डायामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस क्या है, एक्सेट्रा। सो मैं ग्राफ के साथ इसे समझा दूँगी। इसकी properties are also most most important है, डेफिनेशंस हो गई, यूजेस हो गए, इसकी प्रॉपर्टीज हो गई एक्सेट्रा, ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी, इसी के साथ एटीन्थ क्वेश्चन इसी के साथ जुड़ा हुआ है। सो चलिए पहले एक बार प्रॉपर्टीज समझते हैं। नंबर वन, डायामैग्नेटिक सब्सटेंस क्या है? बेटा डायामैग्नेटिक सब्सटेंस को जैसे ही आपने नॉर्थ एंड साउथ पोल के बीच में रखा, ये रिपेल करेगा। रिपेल कैसे करेगा? मतलब जो मैग्नेट आपने रखा है नॉर्थ पोल साउथ पोल को रिपेल करने की कोशिश करेगा और नॉर्थ पोल साउथ पोल को रिपेल करने की कोशिश करेगा, जिसकी वजह से जो आपका मैग्नेट होगा वो कैसा होगा, इस डायरेक्शन में आ जाएगा, मतलब अट्रैक्ट नहीं करेगा, ऑपोजिट डायरेक्शन में चला जाएगा, क्योंकि ये क्या कर रहा है, रिपेल कर रहा है। पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस वीकली अट्रैक्ट कर रहा है। वीकली अट्रैक्ट मतलब नॉर्थ साउथ पोल को अट्रैक्ट तो कर रहा है लेकिन हल्का सा अट्रैक्ट करेगा। So north pole south pole को अट्रैक्ट कर रहा है, सो हल्का सा, अभी तक मैग्नेट आपका बिल्कुल सीधा नहीं आया। फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस क्या है, जो स्ट्रांगली अट्रैक्ट करेगा, मतलब स्ट्रांगली अट्रैक्ट इस तरफ आ गया साउथ पोल और इस तरफ आ गया नॉर्थ पोल, बिल्कुल सीधा मैग्नेट आ जाएगा।
ये इसकी डेफिनेशंस है जो है what is paramagnetic, diamagnetic, ferromagnetic substance, आप ये चीज़ें लिख सकते हो। अब इसकी अपनी बुक चेक करना बेटा, बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं, सो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कोई भी पॉइंट लिख दो। Relative magnetic permeability is always less than one, मतलब म्यू की वैल्यू हमेशा वन से कम होगी, पैरामैग्नेटिक में हमेशा ग्रेटर देन वन होगी और फेरोमैग्नेटिक में बहुत ज़्यादा बड़ी टर्म होगी, ठीक है, क्योंकि ये रिपेल कर रहा था बेटा, उल्टा आंसर आ रहा है तो वन की वैल्यू ज़्यादा बड़ी होगी। पैरामैग्नेटिक में अट्रैक्ट कर रहा है, वीकली अट्रैक्ट कर रहा है, सो ग्रेटर देन वन होगी। फेरो में बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली अट्रैक्ट कर रहा है, so mu is very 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 greater than one. Next point is a most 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 important point जिसका अलग से क्वेश्चन बन के आ सकता है कि जो फेरोमैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी है हैज़ नेगेटिव वैल्यू। ससेप्टिबिलिटी की जो वैल्यू है बेटा वो क्या होगी, नेगेटिव है डायामैग्नेटिक में। पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक में पॉजिटिव वैल्यू है, दोनों में पॉजिटिव है, लेकिन पैरामैग्नेटिक में स्मॉल वैल्यू है, स्मॉल पॉजिटिव वैल्यू, लेकिन फेरोमैग्नेटिक में वेरी लार्ज, बहुत बड़ी पॉजिटिव वैल्यू आएगी आपके पास। क्लियर हो गया? This is most important. Next third point मैंने आप लोगों को अभी एक्सप्लेन कर दिया, वीकली रिपेल कर रहा है, वीकली अट्रैक्ट कर रहा है, स्ट्रॉन्गली अट्रैक्ट कर रहा है। जो चीज़ रिपेल कर रही है तो ओबे क्यूरी लॉ को ओबे नहीं करेगा, ये अट्रैक्ट कर रहा है दोनों तो दोनों क्यूरी लॉ को ओबे करेंगे। Last point is the freely suspended diamagnetic rod slowly set itself at right angle to the direction of magnetic field. अभी मैंने बता दिया कि नॉर्थ और साउथ पोल के इस तरीके ऐसे आएगा, ठीक है, सो 90 डिग्री का एंगल बनेगा यहाँ पे। नेक्स्ट 90 तो नहीं बनेगा, सेट होते होते एक्सटर्नल मतलब मैग्नेटिक फील्ड लगेगी, हल्का सा इस डायरेक्शन में आ जाएगा। लास्ट वाला सेम लाइन में सेट हो जाएगा। आप लोग देख सकते हैं, मैं इसे थोड़ा सा जूम करती हूँ, ठीक है। The freely suspended ferromagnetic rod set along itself along the direction of external magnetic field. अगर यहाँ पे नॉर्थ है, यहाँ पे साउथ पोल है, सेम डायरेक्शन में अपने आप को सेट कर लेगा। क्लियर हो गया जी? सो ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं। अदरवाइज बेटा आप अपनी बुक से पढ़ोगे, कम से कम आप लोगों को 15 से 20, अ, इसकी प्रॉपर्टीज मिल जाएगी। कोई भी प्रॉपर्टी आप लोग याद कर सकते हो। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन, एटीन्थ क्वेश्चन आप लोग इजीली कर लोगे। Two magnetic susceptib-, uh, magnetic susceptibility for a sample has a small positive value. Small positive value किसकी है? ठीक है, किसकी बेटा स्मॉल पॉजिटिव वैल्यू है? जो डायामैग्नेटिक है इसकी ससेप्टिबिलिटी नेगेटिव है, और पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक की दोनों की पॉजिटिव वैल्यू है, लेकिन पैरा की स्मॉल पॉजिटिव वैल्यू और फेरो की लार्ज वैल्यू है। इन्होंने पूछा small positive value, so small positive is paramagnetic substance. To which class of magnetic susceptibility does this sample belong? कौन सी क्लास से बिलोंग कर रहा है? अ, फेरोमैग्नेटिक सब, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस से बिलोंग कर रहा है। सो, बेटा ये क्वेश्चन रिसेंटली एक दो साल में काफ़ी ज़्यादा फेमस हो रहा है कि कहाँ से आया, कैसे आया एक्सेट्रा। ठीक है जी। सो सिंपल लिखना है, magnetic susceptibility has a small positive value for paramagnetic substance, so substance is a paramagnetic substance. ठीक है जी। नेक्स्ट आ जाओ, मैं नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, give two properties of compare the magnetic properties of steel and soft iron. This is also most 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 important question. दूसरी लैंग्वेज में आएगा, अ, जैसे स्टील एंड सॉफ्ट आयरन लिखा हुआ है, हार्ड एंड सॉफ्ट आयरन भी लिखा आ सकता है। ठीक है, हार्ड स्टील में लिखा आ सकता है, हार्ड एंड सॉफ्ट। ठीक है, सो स्टील और सॉफ्ट आयरन में क्या फ़र्क है? अब देखो सॉफ्ट आयरन ये है जिसकी बेटा इस तरीके पतली सी लूप बनेगी, बिल्कुल पतली सी, और स्टील एक हार्ड मटेरियल है जिसकी लूप काफ़ी मोटी बनेगी। ठीक है जी, मोटी एक इसकी जो है वैल्यू बनेगी। अब बेटा इसकी हाई कोरेसिविटी और हाई रिटेंटिविटी रहेगी, इसकी कोरेसिविटी लो और रिटेंटिविटी भी लो होगी। ठीक है जी। सो स्टील में क्या है, it has a high coercivity and high retentivity, और जो सॉफ्ट आयरन है इसकी low coercivity and low retentivity. जिसकी बेटा रिटेंटिविटी और कोरेसिविटी लो होगी वो इजीली मैग्नेटाइज हो जाएगा, इजीली डीमैग्नेटाइज हो जाएगा। मतलब मैग्नेट को किस, किसी चीज़ के पास लेके जाओगे वो मैग्नेट की तरह एक्ट करना स्टार्ट कर देगा। सो वो हो गया सॉफ्ट आयरन, सॉफ्ट आयरन की बनी हुई चीज़ होगी। ठीक है, इसका एरिया ऑफ हिस्टेरिसिस लॉस क्या है, ज़्यादा है, लार्ज है इसका एरिया, और इसका हिस्टेरिसिस लॉस, ठीक है, इसको एरिया नहीं बोलना, लॉस बोलना है। The area of hysteresis loss is small. Soft iron में स्मॉल है और स्टील में लार्ज है। So it has high permeability, इसकी बेटा परमेबिलिटी ज़्यादा होगी और सॉफ्ट आयरन की परमेबिलिटी लो होगी। So this is also important question. What type of magnetic material is used in making electromagnet? Electromagnet बनाने के लिए बेटा हम लोग परमानेंट मैग्नेट्स यूज करते हैं। क्यों हम लोग परमानेंट मैग्नेट्स यूज करते हैं? बिकॉज जो इसकी रिटेंटिविटी है वो हाई होगी। रिटेंटिविटी क्या होगी? हाई होगी। ठीक है, जिसकी रिटेंटिविटी हाई है बेटा वो इजीली ना तो मैग्नेटाइज होगा ना ही इजीली डीमैग्नेटाइज होगा, सो परमानेंट बनेगा। It has very high coercivity, इसी तरह से कोरेसिविटी भी इसकी क्या होगी, ज़्यादा बड़ी होगी। कोरेसिविटी का भी सेम ही है कि इजीली मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज नहीं होगा। सो, बहुत से अलॉयज हैं जिसे हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने में यूज करेंगे, बहुत से अलॉयज है। नेक्स्ट है प्रॉपर्टीज ऑफ डायमैग्नेटिक पैरा और फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस, ये हमारा क्वेश्चन we have done.
बेटा नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे टू मार्क्स के क्वेश्चंस हमारे फोर्थ यूनिट के electromagnetic induction and alternating current. So so, इसमें बेटा वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही मैंने आप लोगों को बता दिया था कि एलसीआर सीरीज सर्किट वाला जो चैप्टर है उसमें आप लोगों को थ्री मार्क्स में ज़्यादा फोकस करना है। फर्स्ट और जो फर्स्ट चैप्टर है इसका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का, उस पर आपने ज़्यादा फोकस करना है टू मार्क्स के क्वेश्चंस पे, मतलब सेल्फ इंडक्शन म्यूचुअल इंडक्शन तक। सो, चलिए आप टू मार्क्स के क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। बहुत ध्यान से और आराम से क्वेश्चंस करने हैं। घंटा एक घंटा बेटा ज़रूर लगाएँ Physics पे, ताकि आप लोग अच्छे से दो महीने में अपनी बहुत अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है जी। सो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है। सो बेटा वीडियो को लाइक कर दीजिए, मैक्सिमम शेयर कर दीजिए। आपकी क्लास के जितने भी बच्चे हैं या पंजाब बोर्ड का बच्चा कोई भी आपके कांटेक्ट में है, प्लीज़ वीडियोस मैक्सिमम शेयर कीजिए ताकि मैक्सिमम बच्चों का फ़ायदा हो सके। इस साल सेशन थोड़ा सा छोटा है, सो आई मुझे लग रहा है कि मोस्ट प्रोबेबली सारे बच्चों को एक डिप्रेशन टाइप फील हो रहा है कि बहुत जल्दी एग्जाम्स आ गए, कैसे करना है, क्या करना है, कितना पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना। बहुत से बच्चों को तो अभी तक सिलेबस ही नहीं पता क्या सिलेबस है क्या सिलेबस नहीं है। सो, जितने भी अपने साथ वाले अपने फ्रेंड्स की बेटा आप लोग हेल्प कर सकते हो, हेल्प कर दीजिए। ठीक है जी। सो फर्स्ट क्वेश्चन है define Lenz law for electromagnetic induction. Lenz law बेटा क्या है? The polarity of induction EMF in a closed circuit और loop is such that it oppose the cause of it produce it. ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में क्या है, जो भी पोलैरिटी इंड्यूस होगी ईएमएफ की वजह से, सो वो अपोज करेगी जिसकी वजह से ये प्रोड्यूस हुआ है। ठीक है, लेंज लॉ ही है सिंपल। नेक्स्ट है Fleming's left hand rule. I think ये तो आप लोग खुद कर सकते हो, जैसे right hand left hand explain करा है, डिटो सेम राइट हैंड है। नेक्स्ट है एडी करंट क्या है। This is the most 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 important question. Eddy current क्या है? The induced circulating current produced in a magnetic block. किसी मैग्नेटिक ब्लॉक के अंदर क्या प्रोड्यूस हो गया? इंड्यूस्ड सर्कुलेटिंग करंट प्रोड्यूस हो गया in a metallic block itself, अपने आप, due to change in magnetic field. जैसे ही आपने मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ या साउथ साउथ पोल से मैग्नेटिक फील्ड चेंज करी, इस ब्लॉक के अंदर ऑटोमेटिकली करंट प्रोड्यूस हो गया। इस करंट को हम लोग क्या बोलेंगे? एडी करंट। ठीक है जी, सिंपल लैंग्वेज में है, एक ब्लॉक के ऊपर करंट प्रोड्यूस हो गया, उस करंट को हम लोग एडी करंट बोलेंगे। जब नॉर्थ पोल, जब मैग्नेटिक फील्ड आप लोग चेंज करोगे, continuously change in magnetic field, ठीक है, उसकी वजह से जो करंट प्रोड्यूस होगा उस करंट को हम लोग क्या बोलेंगे? Eddy current.
Write its two merits या एग्जाम्पल्स, uh, कोई भी ये चीज़ें, डीमेरिट्स। सो डीमेरिट्स एक्सेट्रा, ये सारा कुछ इंपॉर्टेंट है। सो डीमेरिट्स क्या है ये आप लोगों को स्क्रीन पे शो कर देती हूँ। चलो बेटा, the induced circulating current produced in a magnetic block itself due to a change in magnetic field are known as eddy current. So इसके डीमेरिट्स क्या हैं, नुकसान क्या है? The production of eddy current in a metallic block leads to the loss of electric energy in the form of heat. So loss हो जाएगा इलेक्ट्रिक एनर्जी का किस फॉर्म में? हीट की फॉर्म में। The heat produced due to the eddy current breaks the insulating use in the electrical machine और ठीक है, इलेक्ट्रिकल मशीन के अंदर भी हीट की वजह से लॉस होगा। So eddy current may cause unwanted tempering effect. So unwanted effects आने स्टार्ट हो जाएँगे जो हमें नहीं चाहिए, जिसकी वजह से मशीन को लॉस हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, show that Lenz law is directly direct consequence of the law of conservation of energy. Law of conservation of energy, जिस ना कोई एनर्जी लॉस हुई ना कोई एनर्जी गेन हुई। When the magnet is moved towards or away the coil, then the induced current is produced in the coil. ठीक है, मान लो यहाँ पे कोई कॉइल रखी आपने, कोई मैग्नेट इसके कभी पास लेके जा रहे हो कभी दूर लेके जा रहे हो। In the absence of source of current in the circuit, जब तक आपने कोई सोर्स अप्लाई नहीं किया, actually mechanical work has to be done. Mechanical work मतलब कभी आपने मैग्नेट को आगे लेके जा रहे हो कभी पीछे लेके जा रहे हो, हाथ से काम कर रहे हो, सो मैकेनिकल वर्क बोल दिया उसे। To move the magnet away or towards the coil, then this magnetic energy appear in the form of current. So इसी मैकेनिकल वर्क कन्वर्ट हो गया करंट की फॉर्म में, जिसे हम लोग इलेक्ट्रिक एनर्जी बोलेंगे। It means mechanical energy is converted into the electrical energy. इसका मतलब मैकेनिकल एनर्जी को हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। Hence we can say that the Lenz law is directly consequence of the law of conservation of energy. इसलिए हम बोल सकते हैं कि लॉ ऑफ कंजर्वेशन जो है वो लेंज लॉ को ओबे करेगा या वैसे ही डिट्टो काम करेगा। ठीक है जी, फोर्थ क्वेश्चन भी हमारा हो गया। नेक्स्ट है ऐसे unit of self induction. So ये हेनरी है, हेनरी को एक्सप्लेन करना है, आई थिंक ये तो आप लोग कर ही लोगे। नेक्स्ट है what are eddy current. Eddy current क्या है, हाउ एडी करंट, एडी लिख दिया, eddy current can be minimise in the transformer. Transformer में हम इसे रिप्लेस कैसे कर सकते हैं? By replacing the solid metallic coil with laminated core. अगर सॉलिड मेटेलिक कोर की जगह पे आप लोग लेमिनेटेड कोर लोगे, we can minimise the eddy current in the transformer. ठीक है, म्यूचुअल इंडक्शन सिंपल क्वेश्चन है, आई थिंक ये कर लोगे। Impedance of the AC circuit, impedance का मतलब है आप लोगों ने Z की वैल्यू पता करनी है। So Z in AC circuit क्या है, Z is equals to R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर।
ठीक है, सो ये इसकी इम्पीडेंस है। नेक्स्ट है why high frequency AC can not pass easily through an inductor. एक इंडक्टर के अंदर जो फ्रिक्वेंसी इजीली पास क्यों नहीं हो सकती? हमें पता है बेटा एक्सएल की वैल्यू किसके इक्वल है, ओमेगा एल के, ठीक है जी, और ओमेगा की वैल्यू किसके इक्वल है, टू पाई म्यू एल के, ठीक है जी। जैसे ही आपने फ्रिक्वेंसी हाई की, जैसे फ्रिक्वेंसी हाई करोगे एक्सएल रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। अगर रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई तो करंट तो पास नहीं होगा। रेजिस्टेंस जहाँ पे भी करंट रेजिस्टेंस ज़्यादा होगी करंट वहाँ पे इजीली पास नहीं होगा। So that's why high frequency AC can not pass through an inductor. So ज़्यादा, अ, जो फ्रिक्वेंसी वाली चीज़ को हम लोग किसी, अ, इंडक्टर के अंदर इजीली पास नहीं करवा सकते। नेक्स्ट है why does the core of transformer made of a soft iron and eliminated. Soft iron की क्यों बनाते हैं? क्योंकि इजीली मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज हो जाए। और लेमिनेटेड क्यों करते हैं? ताकि एडी करंट का जो लॉस है, जो एनर्जी का लॉस है एडी करंट की वजह से, उसे हम लोग मिनिमाइज कर सकें। सो नेक्स्ट आ जाओ बेटे, major cause of loss of electric power in the transformer. Transformer में कौन कौन से लॉस हैं? ठीक है, number one is a copper loss, ठीक है, उसके बाद iron loss, then humming loss, ठीक है, ये सारे लॉसेज है, copper loss, iron loss, humming loss, ये सारे जितने भी हैं आप कोई भी दो एक्सप्लेन करके आ सकते हो। और capacitor blocks DC but allow AC, DC को ब्लॉक करेगा लेकिन जो एसी है उसे पास करने देगा। अब देखो कैपेसिटर क्या है, ये आपका कैपेसिटर है, ट्रिक बता रही हूँ, ठीक है, ट्रिक बता रही हूँ याद रखने का। ये आपका कैपेसिटर है, जो एसी है वो इस तरीके से आ रहा है, इस तरीके से ऐसे आ रहा है, आया ऐसे आया और ऐसे निकल गया, हो गया पास हो गया। मतलब एसी जो कैपेसिटर था उसने एसी को पास करने दिया, हो गया पास। कैपेसिटर में करंट आ रहा है ऐसे सीधा, एसी डीसी करंट आ रहा है, बिल्कुल सीधा आ रहा है, सीधा आया भाई यहीं पे फंस गया, पास ही नहीं हुआ, ठीक है, सामने वॉल आ गई कैपेसिटर की, यहीं पे ब्लॉक हो गया। अगर यहीं पे ब्लॉक हो गया तो वो आगे पास ही नहीं हो सकता। सो कैपेसिटर में जो डीसी होगा वो ब्लॉक हो जाएगा, लेकिन एसी इजीली पास हो गया। क्लियर हो गया जी। अगर इसे मैथमेटिकल पोर्शन में लिखना है क्या लिखोगे, स्क्रीन प्लेन ले गए, थोड़ा सा प्लेन स्क्रीन ले लो ताकि अच्छे से आप लोगों को क्लियर हो जाए। देखो एक्स सी की वैल्यू किसके इक्वल है, one over omega C. What is omega, one over two pi mu C. अब X C is directly proportional to one over mu. अगर फ्रिक्वेंसी जीरो हुई, अगर फ्रिक्वेंसी जीरो हुई तो एक्स सी क्या आ जाएगी, इन्फिनिटी। अगर इन्फानाइट आ गई, रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई, अगर रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई इसका मतलब फ्रिक्वेंसी जितना मर्जी पास करी चलो आपका करंट पास नहीं होगा। ये मैथमेटिकल पोर्शन हो गया। पहले मैंने आपको थ्योरेटिकल बोल के बता दिया, चाहे बेटा मैथिकल मैथिकल पोर्शन में लिख दो, चाहे आप लोग थियोरी की फॉर्म में लिख दो, दोनों क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट रहेंगे, बिल्कुल करेक्ट। ठीक है जी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। एक्सप्लेन वाई इज मोर, अच्छा वो इंडक्टर वाला भी समझ लो, ये कैपेसिटर वाला मैंने ट्रिक बताया ना, कैपेसिटर वाला, चलो एक इंडक्टर वाला भी समझ लो, इंटरेस्टिंग सी चीज़ है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये रहा आपका इंडक्टर। चलो अपना दिमाग लगाओ, इसमें एसी ब्लॉक होगा या डीसी ब्लॉक होगा, वही ट्रिक यूज करेंगे। एसी क्या है, ये चीज़, डीसी क्या है, डायरेक्ट। डायरेक्ट करंट आया और सीधा निकल गया, मतलब डायरेक्ट करंट पास हो सकता है, लेकिन एसी बेचारा इधर गया, कभी इधर फंस गया, उधर फंस गया, इधर फंस गया, उधर फंस गया, मतलब फंस गया। सो इसने ब्लॉक कर दिया, एसी को ब्लॉक कर दिया, डीसी को पास होने दिया। लेकिन कैपेसिटर में क्या था, डीसी ब्लॉक हो रहा है और एसी इजीली पास हो रहा है। सो ये ट्रिक याद रखना, आपको फाइनल पेपर तक भी नहीं भूलेगा ये चीज़, ठीक है। सो आई होप जब ये क्वेश्चन आपका पेपर के अंदर आए तो आप Rimple mam को ज़रूर याद करोगे कि मैम ने बताया था। सो, चलो आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, why explain why which are more dangerous in use, AC ज़्यादा डेंजरस है या फिर डीसी ज़्यादा डेंजरस है, कौन ज़्यादा डेंजरस है, अपने हिसाब से बता दो कौन ज़्यादा डेंजरस है, आपको क्या लग रहा है कि कौन ज़्यादा डेंजरस होगा, ये एसी जो ऐसे आ रहा है ये ज़्यादा डेंजरस है या जो सीधा करंट आ रहा है वो ज़्यादा डेंजरस है। सो, इसमें क्या है, एसी ज़्यादा डेंजरस है, जो इस तरीके से आ रहा है ये ज़्यादा डेंजरस करंट है। अब इसका रीज़न क्या है, क्यों ये ज़्यादा डेंजरस है? Easy AC is more dangerous to use because we are using 220 volt as a peak value. Peak value मतलब इसने इमीडिएटली जंप कर दिया अगर बाई चांस करना हो, ठीक है, पीछे से करंट ज़्यादा आ गया, इमीडिएटली इसकी पीक वैल्यू हाई हो गई। जैसे ही पीक वैल्यू हाई होगी, जितनी आपके घर की फ्रिज, आपके घर का जितने भी इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस हैं सारे सड़ गए। सो क्या आ जाएगा, under root two into highest voltage 220, आपका आंसर आ गया 311 वोल्ट, 311 वोल्टेज की घर पे बिजली आ गई। इतनी हाई वोल्टेज हमारी कोई भी डिवाइस नहीं हैंडल कर पाएगा, that is वो सारे डिवाइसेस आपके डैमेज हो जाएँगे। Whereas magnitude of DC 220 remains same throughout, जबकि डीसी में सेम ही रहेगा, ठीक है जी। सो सेम रहेगा, इसलिए हम लोग डीसी डेंजरस कम मानेंगे और एसी को थोड़ा सा डेंजरस ज़्यादा मानेंगे। सो आई होप आप लोगों को सारे क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। सो, आप लोगों ने ये सीरीज़ को एंजॉय कर रहे होंगे। सो, अगर आप लोग ये सीरीज़ को एंजॉय कर रहे हो, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ ज़रूर बताएँ ताकि मुझे पता चल सके कि ये सीरीज़ बच्चों के लिए हेल्पफुल है या नहीं है। क्योंकि बेटा मैं भी स्पेशल स्कूल के आने के बाद फैमिली को टाइम देना है, आपके लिए स्पेशल टाइम निकालना है। अगर आपके लिए बेनिफिट है तो वीडियो बनाने का कोई मतलब है, अगर बेनिफिट नहीं है तब भी ज़रूर बताएँ। जो भी आपको प्रॉब्लम है, दिक्कत है, जो भी परेशानी है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, किसी तरीके की कोई सजेशन, कुछ भी, ठीक है जी। सो I hope आप लोगों ने वीडियो को एंजॉय किया होगा। सो चलिए एक बार लास्ट एक्यूरेट की क्वेश्चंस देख लेंगे कि उसमें लास्ट फोर डेज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं। सो चलिए बेटा जी, most expected questions day two के अंदर फर्स्ट एंड सेकंड क्वेश्चन हम लोगों ने फर्स्ट सेकंड यूनिट के हैं, ऑलरेडी हमारे हो चुके हैं। नेक्स्ट है which rule is use to find the direction of magnetic field acting at a point near the current carrying. कौन सा रूल है ये? बायोट सावर्ट रूल है। मतलब क्वेश्चन को सिर्फ घुमा दिया गया, सिर्फ उसकी डेफिनेशन पूछी गई है तो डेफिनेशन लिख दो। नेक्स्ट ये बेटा और यूनिट के क्वेश्चन है, ये भी हम लोगों ने कर लिया। What is shunt, shunt आज हमने पढ़ लिया। ऐसे यूनिट क्या है, ठीक है। जो क्वेश्चंस पढ़े होंगे बेटा मोस्टली आपको इसमें दिख जाएँगे। नेक्स्ट सेवेंथ यूनिट का क्वेश्चन है, ये भी सेवन का, फाइव का, टू का कल हो चुका है, ठीक है। What is a iron loss in the transformer, transformer and transformer and how can it be reduce, इसे कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, ये भी हमने इस वीडियो में कर लिया, ठीक है जी। नेक्स्ट है why material are used make of electromagnetic and why, क्यों यूज करेंगे, ये भी हमने इस वीडियो में कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चंस पे आ जाओ। जो बेटा इस यूनिट का चैप्टर, चैप्टर का इस यूनिट का क्वेश्चन होगा वही आप लोगों को हाईलाइट करके बताऊँगी। नेक्स्ट है explain Biot Savart law for a small current carrying, ये भी हमने कर लिया। नेक्स्ट बच्चे जी ये जो क्वेश्चन है ये थ्री मार्क्स का क्वेश्चन है, डेफिनेटली टू मार्क्स में नहीं आएगा, ठीक है। Explain an equation of torque, torque का जो क्वेश्चन है ये भी आ सकता है, tau is equals to P E sine theta, M B sine theta, M B sine theta, ये वाला क्वेश्चन, ये भी थ्री मार्क्स का क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है अर्थ मैग्नेटिज्म क्या है, इसके एलिमेंट, एलिमेंट्स कौन से हैं, डेक्लिनेशन, इंक्लिनेशन, इसकी डेफिनेशंस भी हम लोगों ने कर ली। नेक्स्ट है behaviour as a magnetic dipole, ये नहीं हमने किया इस वीडियो के अंदर, ठीक है। इसका आंसर मैं आप लोगों को बता देती हूँ, हल्का सा लेस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, very less important question, so last में बता देती हूँ इसका answer. State the rule that is use to find the direction of his, same he question है, स्ट्रेट लाइन के अंदर बायोट सावर्ट लॉ की हेल्प से हम लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं, ये भी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रोमैग्नेट क्यों यूज कर रहे हैं, पैरामैग्नेट, परमानेंट मैग्नेट्स क्या है, properties of diamagnetic and ferromagnetic state, properties of Ampere's law, Lenz law, ठीक है, एडी करंट के मेरिट्स, एडी करंट की जो मिनिमाइजेशन है, देन म्यूचुअल इंडक्शन क्या है, ठीक है, self induction is called inertia of electricity which is less important, then why the soft iron is used to making, ये सारे क्वेश्चंस बेटा हम लोग कर चुके हैं, फोर्टी सेवन नहीं फोर्टी सिक्स तक, ठीक है, ये क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं, ठीक है जी। सो ये नेक्स्ट बेटा नेक्स्ट पेज पे जो क्वेश्चन है वो सेकंड बुक के मोस्ट प्रोबेबली क्वेश्चन है। सो बेटा ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चंस कवर हो रहे हैं ऑलमोस्ट। सो बहुत अच्छे से आप लोगों ने तैयारी करनी है। सो, जाने से पहले आप लोगों ने वीडियो को लाइक करना है, मैक्सिमम शेयर करना है। Thank you so much.